SBI Bank भारत की सबसे बड़ी गवर्नमेंट बैंक है, जिसके अंदर अकाउंट होना हम सेफ मानते हैं। दोस्तों, उसी बैंक के अंदर आज हम online saving account open करना सिखाएँगे कि आपको ब्रांच भी नहीं जाना पड़ेगा और इसी घर बैठे ही आप जो है सेविंग अकाउंट है वो ओपन कर सकते हैं SBI Bank के अंदर। तो फुल प्रोसेस बताने वाला हूँ यहाँ पे इस अकाउंट की। तो यहाँ पे अकाउंट मिलता है सेविंग अकाउंट, इसके अंदर आपको मेंटेनेंस की भी जरूरत नहीं पड़ती है, कोई भी चार्जेस नहीं करता है। इसके अंदर ATM भी मिलता है, चेकबुक भी मिलता है। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को बगैर टाइम वेस्ट किए।
अकाउंट ओपन करने के लिए आपको सिंपल सा प्ले स्टोर के अंदर आ जाना है। यहाँ पे आपको YONO SBI application है, YONO SBI application जो आपके स्क्रीन के सामने दिख रहा है, यही एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करना है। उसके बाद में इसको ओपन करना है। ओपन जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब इंटरफेस कुछ चेंज हो चुका है, YONO SBI for every Indian. इसके बाद में यहाँ पे वेट करते हैं। उसके बाद में आपको लोकेशन है अलाउ कर लेनी है। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं। आपके पास यदि अकाउंट नहीं है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं don't have a N S B I account, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। आप register के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे की तरफ देख सकते हैं ओपन ए अकाउंट, इसके ऊपर भी आप क्लिक कर सकते हैं। register पे क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट शो ही नहीं होगा। उसके बाद में ओपन का भी ऑप्शन आ जाएगा। हम ओपन सेविंग अकाउंट्स इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो हमें दो टाइप के अकाउंट्स मिलते हैं। दो टाइप के अकाउंट्स के अंदर एक तो है open saving account resident Indian का है, उसके बाद में ओपन एनआरई और NRO account non Indian resident का। उसके बाद में नीचे की तरफ है ओपन इंस्टा सेविंग अकाउंट। हमें यहाँ पे ओपन इंस्टा से प्लस सेविंग अकाउंट ही ओपन करना है, जिसमें अंदर ही होता यह है कि इंस्टेंट ही ओपन हो जाता है, जिसके अंदर किसी भी ब्रांच के अंदर आपको विजिट नहीं करना पड़ता है। तो हम ओपन इंस्टा प्लस अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाता है open a digital saving account without branch visit. तो इसके अंदर आपकी फुल KYC होगी, Video KYC होगी। अब हम यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक करेंगे, I want to open a salary account. ये सैलरी अकाउंट, ये सैलरी अकाउंट भी है, लेकिन आप इसमें ओपन कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, यदि हम देखिए दोस्तों यहाँ पे बैक जाते हैं तो सेविंग पर भी क्लिक करेंगे तो दो ऑप्शन हमें मिलते हैं। ये सैलरी अकाउंट नहीं होता है, ये ओनली नॉर्मल अकाउंट ही होता है। इसके अंदर दो ऑप्शन मिलते हैं, विदाउट ब्रांच और विथ ब्रांच। जैसे हम विथ ब्रांच करेंगे तो आपको ध्यान रखना है विथ ब्रांच कभी भी नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे होगा क्या, आप जिस एरिया के अंदर हो उस एरिया के अंदर कोई भी पिन कोड के अंदर बैंक है और आपसे कितनी दूर है, और यदि आ, कोई ऐसा पिन कोड है जिसके अंदर बैंक पास में है और आप वहाँ जाओगे तो आपका अकाउंट नहीं ओपन होगा। आप समझ गए होंगे लगभग। और उसके बाद में विदाउट ब्रांच विजिट पे हम क्लिक करेंगे क्योंकि हमें अकाउंट इंस्टेंट चाहिए।
हम यहाँ पे I want to open a salary account इसके चेक मार्क पे क्लिक करेंगे और सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद में हमें यहाँ पे देख सकते हैं open an Insta plus saving account. यहाँ पे दो ऑप्शन हमें मिलते हैं। यदि आपने पहले ट्राई किया तो रिज्यूम कर सकते हैं एप्लीकेशन। हम नया एप्लीकेशन स्टार्ट करें, स्टार्ट ए न्यू एप्लीकेशन, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपका एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर टाइप आएगा, तो हम वेट करते हैं। थोड़ा सा SBI है तो YONO एप्लीकेशन है, ये थोड़ा सा स्लो चलता है। दोस्तों हम इस एम्प्लॉयर टाइप को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे यदि आप नहीं करते हैं तो भी आप आगे बढ़ सकते हैं। एम्प्लॉयर है तो आप सर यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, वरना आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है my employer is not listen about, इसके ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं और चेक मार्क पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पे आप क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद में video KYC product information आपके सामने आ जाती है। तो यहाँ पे हम फिर से I am यहाँ पे literate in able to sign in bank account requirement, यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद में भी प्रोसेस एट ए ग्लांस, इसके ऊपर भी आपको नेक्स्ट करना। यदि आप देखना चाहते हैं कैसे अकाउंट ओपन करते हैं तो Video डेमो भी आप देख सकते हैं। हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस पूछेगा। अब देखिए यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर तो ज़रूरी है डालना, ईमेल एड्रेस ऑप्शनल है, डालो तो ठीक है, वरना बाद में भी आप अपडेट कर सकते हैं। तो हम फिलहाल मोबाइल नंबर डालेंगे। हमने मोबाइल नंबर डाल दिया है, ईमेल एड्रेस हम अभी नहीं डाल रहे, बाद में डाल सकते हैं, क्योंकि अकाउंट ओपन होने के बाद में आप नेट बैंकिंग के अंदर जाके अपडेट कर सकते हैं ईमेल। सबमिट के ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो ओटीपी जाएगा हमारे register मोबाइल नंबर पे, ओटीपी चला जाएगा। ओटीपी को यहाँ पे एंटर करना है। यहाँ पे देख सकते हैं ओटीपी को ऑटो फिल भी आप कर सकते हैं और यहाँ पे हम ओटीपी को मंजूरी देते हैं ऑटो फिल के लिए और यहाँ पे ओटीपी एंटर करते हैं। ठीक, उसके बाद में सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे दोस्तों सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे एप्लीकेशन पासपोर्ट क्रिएट करना है। पासपोर्ट के लिए एग्जाम्पल मैं दे दूँ, यहाँ पे आपका minimum eight characters with combination of letters in upper and lower case, digi digits and special characters. तो आपके स्पेशल कैरेक्टर्स भी होने चाहिए, एट कैरेक्टर एट कैरेक्टर का होना चाहिए। आ, मैं अपने हिसाब से यहाँ पे डाल देता हूँ। यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए मैं डाल रहा हूँ, आप ही इस एप्लीकेशन को ओपन नहीं कर सकते। मैं जैसे डालूँ, मैं एग्जाम्पल के लिए डाल दिया, एग्जाम्पल के लिए डाल दिया, आ, आ, बड़े अक्षर में डाल दिया, टी पहले डाल दिया, फिर टेक्स्ट लिख दिया, टेक्स्ट, उसके बाद में यहाँ पे हम एट द रेट, फिर नंबरिंग आप डाल सकते हैं ना, नंबरिंग मैं डाल रहा हूँ, नंबरिंग, नंबरिंग डाल दी। एट अक्षर का होना चाहिए। तो मैं पासवर्ड इस तरह से बना रहा हूँ, मैं स्क्रीन के ऊपर आपको दिखा दे रहा हूँ।
अब दोस्तों इसके बाद में आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन है जो लगाना है, आप अपने हिसाब से सिक्योरिटी क्वेश्चन लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, स्पोर्ट्स भी लगा सकते हैं आप, स्पोर्ट्स लगा दे रहा हूँ कि आपका फेवरेट स्पोर्ट्स कौन सा है, तो क्रिकेट डाल देते हैं। उसके बाद में हम नेक्स्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे तो कह रहा है ये please complete the application within two days. ये टू डेज़ के अंदर आपको एप्लीकेशन है वो कंप्लीट करना है, वरना जो है डाटा है लॉस्ट हो जाएगा। तो हम टू डेज़ के अंदर क्या आज ही कर लेंगे। ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं I am liable for tax in India only, यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक करना है और नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद में आपको कॉन्सल्ट है, आधार कॉन्सल्ट, इसको यहाँ पे एग्री करना है। उसके बाद में नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब इसके बाद में आपको यहाँ पे आधार नंबर डालना है।
अब देखिए यहाँ पे दोस्तों हमें क्या करना है, आधार कार्ड नंबर एंटर करना है। देख सकते हैं मैं आधार कार्ड नंबर है एंटर कर देता हूँ, गेट ओटीपी पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे ओटीपी हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे चली जाएगी और यहाँ पे ओटीपी को एंटर कर लेना है। जैसे हम ओटीपी एंटर करेंगे सबमिट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं क्लिक करते ही सारी डिटेल्स आ जाती है। टाइटल भी मिस्टर ये सीधा आधार से ले लेता है। उसके बाद में हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है। सब डिस्ट्रिक्ट जो भी आपकी सब डिस्ट्रिक्ट है वो आपको सेलेक्ट करनी है और ठीक उसके बाद में आपको विलेज सेलेक्ट करना है। विलेज यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना, आपको प्रॉपर विलेज सेलेक्ट करना है क्योंकि इसके ऊपर ही चेकबुक आपका ATM और चेकबुक आएगी। उसके बाद में यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक करने के बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको कॉपरेशन एड्रेस के लिए पूछेगा। यहाँ पे आपको एड्रेस डाल देना है अपना कॉपरेशन एड्रेस। ये एड्रेस आपको प्रॉपर तरीके से फिल करना है। पिन कोड हो गया, यहाँ पे एड्रेस हो गया, प्रॉपर तरीके से आपको फिल करना है। एरिया के अंदर आपके हिसाब से अपने हिसाब से एरिया का नाम डाल सकते हैं। उसके बाद में आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट या सिटी का नाम डाल देना है। उसके बाद में अपना राज्य सेलेक्ट कर लेना है। हमारा राजस्थान है तो राजस्थान में सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे किया उसके बाद में आपको pin code, area pin code आपका डालना है। और इसके बाद में यहाँ पे एड्रेस वैलिड अप टू वो भी आपको यहाँ पे डालना है। पिन कोड डालने के बाद में एड्रेस वैलिड टू अप और एक क्या है ये यहाँ पे सारे के सारे चेक मार्क पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे वैलिड, यहाँ पे एड्रेस, इसको यहाँ पे डेट डाल देनी है, कोई भी आगे की डेट डाल देनी है। उसके बाद में आपको एक चेक मार्क है all cooperative by my bank, next पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे ये, ये आ रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे उसके बाद में आपको पैन कार्ड नंबर है वो एंटर करना है। तो यहाँ पे क्या है, मैं पैन कार्ड नंबर है वो एंटर कर देता हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे पैन कार्ड नंबर एंटर करने के बाद में देख सकते हैं नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद में आधार का फ़ोटो।
अब यहाँ पे दोस्तों आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है।
यहाँ पे जो भी आपका एजुकेशन है वो सेलेक्ट करना है। उसके बाद में मैरिज स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे अनमैरिड है तो अनमैरिड सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में सिटी डालना है, प्लेस ऑफ बर्थ, यहाँ पे आपका किस शहर के अंदर जन्म हुआ। उसके बाद में यहाँ पे फादर का टाइटल सेलेक्ट करना है, फादर का टाइटल मिस्टर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में फादर का फर्स्ट नेम, यहाँ पे फर्स्ट नेम आपको डाल देना है। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट नेम और लास्ट नेम यहाँ पे आपको एंटर कर देता है। इसके बाद में दोस्तों मिचर एम आर एस यहाँ पे सेलेक्ट करना है मदर्स के लिए, मदर्स का नाम डालना है, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम यहाँ पे आपको एंटर करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर कर देता हूँ। उसके बाद में चेक मार्क पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, इसके बाद में अब ऑक्यूपेशन आपको सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे अदर सेलेक्ट करना, अदर के अंदर यदि आप स्टूडेंट हो तो स्टूडेंट यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। स्टूडेंट का भी ऑप्शन आता है, हम यहाँ पे एग्रीकल्चर है सेलेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ हम अभी एग्रीकल्चर के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद में एनुअल इनकम डालनी है। यदि एनुअल इनकम स्टूडेंट है तो जीरो डाल रहे हैं तो जीरो ही डालें। यहाँ पे यदि आप कर सकें तो कर सक का यहाँ पे डेढ़ लाख आप डाल सकते हैं। रिलीजन डालना है, उसके बाद में आपका कैटेगरी डालनी है, किस कैटेगरी में आप आते हैं। उसके बाद में नॉमिनी डिटेल्स आपको फिल करनी है। नॉमिनी डिटेल्स आप फादर की कर सकते हैं, मदर की कर सकते हैं, कोई भी 18 से प्लस है उनके आप फॉर्म फैमिली यहाँ पे नॉमिनी डिटेल्स आप एंटर कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद में नॉमिनी का एड्रेस है वो एंटर करना है। एड्रेस सेम एंटर करने के बाद में नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे ब्रांच वो है अभी तक यहाँ पे सर्च नहीं हुई, तो हमें ब्रांच सर्च करनी है। ब्रांच नेम से हम सर्च कर सकते हैं, सिर्फ बाढ़ में ही लिखेंगे। जैसे यहाँ पे जिस शहर के अंदर आपका ब्रांच है वही आपको नाम लिखना है। उसके बाद में आपकी ब्रांच आ जाती है। उसके बाद में हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। ठीक है, उसके बाद में ब्रांच आ जाती है। उसके बाद में नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, रिव्यू आया है। उसके बाद में टर्म एंड कंडीशन को आपको एक्सेप्ट कर लेना है। तो टर्म एंड कंडीशन को स्क्रॉल करना पड़ेगा, तभी यहाँ पे चेक मार्क पे राइट क्लिक होगा। तो यहाँ पे हम पूरा स्क्रॉल करते हैं, स्क्रॉल के बाद में राइट क्लिक करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद में ओटीपी जाएगी register मोबाइल नंबर पे, जो मोबाइल नंबर से आपने अकाउंट ओपनिंग की शुरुआत की थी। अब यहाँ पे ध्यान ये रखना है, आधार के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसी के साथ अकाउंट ओपन की ओपन करने की कोशिश कीजिएगा, वरना आपका अकाउंट ओपन नहीं होगा। नेक्स्ट पे हमें क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे कार्ड पे आप क्या नाम रखना चाहते हैं, मनपसंद नाम आप रख सकते हैं। उसके बाद में आपका एक टोकन नंबर जनरेट हो जाता है। उसके बाद में cheque book मार्क के ऊपर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पे हमें क्लिक करना होता है। उसके बाद फिर से यहाँ पे Video KYC प्रोसेस होती है। स्टार्ट Video KYC पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट पे क्लिक किया, जैसे ही किया तो यहाँ पे देख सकते हैं सीधा हमें अदर वेबसाइट पर रीडायरेक्ट कर देगा। उसके बाद में देख सकते हैं यहाँ पे लोडिंग होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान यही रखिएगा, अपनी अंग्रेजी भाषा ही रखिएगा, वरना हिंदी के अंदर ट्रांसलेट करते वक्त ये प्रॉब्लम कर देता है। स्टार्ट जर्नी पे क्लिक करेंगे, इस पर जैसे ही लेफ्ट स्टार्ट जर्नी पे क्लिक करते हैं तो इसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं ओरिजिनल पैन कार्ड आपके थोड़ा पास होना चाहिए। उसके बाद में वाइट शीट भी आपके पास, पेपर एंड पेन आपके पास होना चाहिए। आपके पास ब्लैक नहीं होने से ब्लू पेन आपके पास होना चाहिए। और I am अब I am ready पे हम क्लिक करेंगे। यदि आप शेड्यूल करना चाहें शेड्यूल भी कर सकते हैं। हम रेडी पे क्लिक करेंगे, अलाउ परमिशन पे क्लिक करेंगे, अनुमति आप सारी परमिशन आपको अनुमति दे देनी है।
उसके बाद में अनुमति फिर से दे देनी है। यहाँ पे क्रोम के लिए, माइक के लिए भी अनुमति आपको दे देनी है। उसके बाद में यहाँ पे लोकेशन के लिए रिट्री आप कर सकते हैं, लेकिन हमारा ये हुआ नहीं, इसलिए हमने शेड्यूल कर दिया। आप शेड्यूल करके उस डेट को, जिस डेट को आप कंफर्टेबल हो Video KYC करने के लिए, वो डेट आपको सेलेक्ट करनी है और टाइम भी आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे हम जिस डेट के साथ पॉसिबल है कि उस डेट को हम Video KYC कर पाएंगे और हमारे पास टाइम है, तो हम वो जो है डेट सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में वो स्लॉट, टाइम स्लॉट भी सेलेक्ट कर लेंगे। जिस टाइम के अंदर हम Video KYC करेंगे, शेड्यूल पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद में कॉल शेड्यूल हो जाएगा। उसके बाद में दोस्तों YONO एप्लीकेशन के अंदर ही लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा Video KYC का। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। और भी वीडियोज़ के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।